वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं। ध्यान।
Hello everyone, welcome to study for civil services. मैं हूं शशांक लखेरा। Now indian army में एक बहुत ही बड़ा बदलाव जो है आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। बेसिकली इसको कहा जा रहा है tooth to tail ratio. देखो, सेना के अंदर ही आपको जो है एक रेशो देखने को मिलेगा जिसको tooth to tail ratio कहा जाता है। भारत सरकार indian army जो है इसको बहुत ही जल्द चेंज करेगी, मतलब जो रेशो है ये पूरे तरीके से यहाँ पे चेंज कर दिया जाएगा। और आपको ऑलरेडी पता है कि रशिया यूक्रेन पे वॉर चल रहा है, उसके बाद से दुनिया भर की जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। काफ़ी हद तक आप देखोगे तो वर्ल्ड में आपको इनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी और अभी भी रशिया यूक्रेन वॉर जो है कंटिन्यूसली यहाँ पे चल रहा है। अभी भी जो है वो वॉर अभी तक नहीं रुका। इसके साथ साथ आपको चाइना ताइवान टेंशन भी देखने को मिलेगा। और भारत के रिलेशन की अगर हम बात करें तो एक तरफ चाइना है, एक तरफ पाकिस्तान है, और दोनों ही देशों से हमारे रिलेशन जो है आपको उतने अच्छे देखने को नहीं मिलेंगे। नाउ देखिए, ये जो पूरे चेंजेस होने वाले हैं ना, इसके रिगार्डिंग आपको कई सारे आर्टिकल्स भी देखने को मिलेंगे। ये मॉर्निंग एक्सप्रेस का आर्टिकल है, what is the tooth to tail ratio in the army, big change going to happen, keep China and Pakistan in mind. तो भारत सरकार आज के समय चाइना और पाकिस्तान को ध्यान में रखते हुए एक बहुत ही बड़ा जो है बदलाव करने जा रही है। ये आपको नवभारत टाइम्स का भी आर्टिकल देखने को मिलेगा। क्या है सेना के भीतर tooth to tail ratio, चीन और पाकिस्तान को ध्यान में रखकर होने जा रहा है बड़ा चेंज। तो डिस्कस करें इस वीडियो में, काफी कुछ जो है आपको आज के इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे पेड ग्रुप जो है ज्वाइन कर सकते हो। UPSC, BPSC, UPPSC, UP triple S C, EPFO, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन जो है आप कर सकते हो। हमारे जो पेड ग्रुप्स चलते हैं आप उनको जो है ज्वाइन कर सकते हो। Prelims, mains, optional, answer and evaluation, test series, one stop destination, study for civil service, सब कुछ जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसके साथ साथ जो हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है उसको बिल्कुल यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए। कोई वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आ पाती है और जो इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं वो सब लिंक जो है बिल्कुल आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। नाउ देखिए, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे जो है एक सवाल पूछूंगा कि indian army को कितने कमांड में जो है डिवाइड करके रखा हुआ है, तो आपको बताना है सही उत्तर क्या है, छः, सात, आठ, नौ। तो कमेंट बॉक्स में जो है अपना उत्तर बिल्कुल कमेंट करिएगा। ना देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं बात करूं तो आज के समय आपको पता है कि दुनिया भर में जो मॉडर्न वॉरफेयर है वो आपको देखने को मिलेगा। मतलब आज के समय जब से रशिया यूक्रेन वॉर हुआ है उसको हम एक इस तरीके से भी देख सकते हैं कि अब वो ज़माना चला गया है जब हम सिर्फ ज़मीन में रहकर जो है युद्ध लड़ते थे। नहीं, आज के समय जो वर्ल्ड की टॉप आर्मीज़ हैं वो जो मॉडर्न वेपन्स हैं उनको यहाँ पे यूज़ करती हैं, जो मॉडर्न टैक्टिक्स हैं उनको यहाँ पे यूज़ करती हैं। जैसे कि अगर आप देख सकते हो तो दुनिया भर में जो अलग अलग सेनाएं हैं, जो वर्ल्ड की टॉप फोर्सेस है, वो अपनी अलग अलग तरीके से टैक्टिक्स जो है यहाँ पे यूज करते हैं, मतलब अपनी अलग अलग जो है योजना यहाँ पे बनाती हैं। इसी तरीके से अब जो है भारत भी आपको उसी राह पर देखने को मिलेगा। और देखिए, मैं अगर बात करूं indian army की, तो indian army में आपको लगभग जो है 12 लाख जवान जो है देखने को मिलेंगे, जो कि ट्रुप्स के रूप में जो है सर्व करते हैं। इसके साथ साथ कई सारे जो हैं आपको रिजर्व ट्रुप्स भी जो है देखने को मिलेंगे। इनको अलग अलग तरीके से जो है मैनेज किया जाता है। आर्मी जो है इनको अपने हेडक्वार्टर्स, कुछ आर्मी हेडक्वार्टर्स में जो है डिप्लॉय किए जाते हैं। इसके साथ कुछ आर्मी कमांड में होते हैं, कुछ आर्मी कॉप्स होते हैं, कुछ ब्रिगेड में होते हैं, बटालियन में होते हैं, कंपनी में होते हैं, प्लाटून में होते हैं। इस तरीके से इनको अलग अलग जो है डिवाइड करके रखा जाता है। नाउ अब अगर हम बात करें टूथ टू टेल की, तो सबसे पहले आपको जो है ये दो वर्ड्स की मीनिंग यहाँ पे समझने होंगे। देखो, बेसिकली वॉर में यहाँ पे क्या होता है कि जो सीधे यहाँ पे फ्रंट टू फ्रंट लड़ते हैं ना, जो मतलब यहाँ पे बॉर्डर पे खड़े हुए हैं, उनको हम कहते हैं टीथ। मतलब वो जो आर्मी की यूनिट डायरेक्टली जो है यहाँ पे आमने सामने है, उनको हम कहते हैं टीथ। इसके साथ साथ उनके सपोर्ट में जो यहाँ पे लॉजिस्टिक प्रोवाइड कर रही है, मतलब एक जो है यहाँ पे उनके लिए खाना लेके जा रही है, उनके लिए लॉजिस्टिक यहाँ पे लेके जा रही है, उनके लिए सामान यहाँ पे लेके जा रही है, उनको कहा जाता है टेल्स। तो बेसिकली अगर आप देखोगे तो एक तरफ आपको टूथ देखने को मिलेगा और एक तरफ आपको टेल देखने को मिलेगी। मतलब जो जवान बॉर्डर पे खड़ा हुआ है वो टूथ है, इसके साथ साथ एक जवान जो पीछे उसकी मदद यहाँ पे कर रहा है, जो उसके लिए सामान लेके आ रहा है, जो उसके लिए खाना लेके आ रहा है, इसके साथ साथ जो लॉजिस्टिक यहाँ पे लेके आ रहा है, उसको जो है टेल यहाँ पे कहा जाता है। अब देखिए, दुनिया की जितनी भी आर्मी है वो इसी तरीके से यहाँ पे काम करती है। मतलब सबको जो है कुछ ना कुछ बैकअप सपोर्ट की यहाँ पे ज़रूरत होती है, कोई उनको लॉजिस्टिक यहाँ पे ला के दे रहा है, कोई सामान यहाँ पे ला के दे रहा है। तो इस तरीके से आर्मी जो है पूरे वर्क को अपना मैनेज करती है। अब देखो, टूथ टू टेल रेशो की अगर हम बात करें एक मिलिट्री के टर्म पे, तो सिंपली इसका मतलब ये होता है एक जवान जो है वो बॉर्डर पे डिप्लॉय किया गया है, इसके साथ साथ एक जवान जो है जो एसेंशियल सप्लाई है उसके सपोर्ट को यहाँ पे डिलीवर कर रहा है। तो बेसिकली यही जो जवान के बीच का रेशो है इसको कहा जाता है tooth to tail ratio. Now देखो, अब अगर हम बात करें indian army में जो सपोर्ट सिस्टम है उसकी, तो total number of combat arms आपको इन्फेंट्री और मैकेनाइज्ड फोर्सेस देखने को मिलेगी। और वही अगर हम बात करें सपोर्ट सर्विस की, तो उनके सपोर्ट में लॉजिस्टिक, मेंटेनेंस, मेडिकल, ये सब जो है indian army में आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली इस तरीके से पूरे indian army को जो है मेंटेन किया जाता है और इसी रेशो को हम जो कहते हैं टूथ टू टेल रेशो। लेकिन indian army में अगर आप देखोगे तो ये रेशो आपको बहुत ज्यादा ही देखने को मिलेगा। अब भारत सरकार जो है इसी रेशो को पूरे तरीके से यहाँ पे करेक्ट करने वाली है। बेसिकली जो अननेसेसरी डिपार्टमेंट्स है आर्मी के, उनको यहाँ पे कुछ को यहाँ पे बंद किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको जो एंटी टेरर यूनिट, जम्मू कश्मीर राष्ट्रीय राइफल्स, इनमें भी आपको जो है बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो आसान भाषा में मैं आपसे कहूँ तो indian army में जितने जवान यहाँ पे बॉर्डर में खड़े हैं, उससे ज़्यादा जवान जो है उनके सपोर्ट में यहाँ पे लगे हुए हैं। तो बेसिकली भारत सरकार जो है अब इन सब चीज़ों को यहाँ पे बदलने वाली है। और अगर आप चाइना और पाकिस्तान से यहाँ पे कंपेयर करोगे ना कि indian army के पास जो सपोर्ट सिस्टम है या जो टेल में यहाँ पे जवान काम कर रहे हैं वो ज़्यादा है या कम है। तो चाइना और पाकिस्तान के मुकाबले जो है आपको ज़्यादा ट्रुप्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो कि indian army में एज अ टेल जो है सर्व कर रहे हैं। अब भारत सरकार इसी को यहाँ पे चेंज करेगी, मतलब indian army जो है पूरे तरीके से इन सब चीज़ों को यहाँ पे चेंज करने वाली है। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलोगे कि ठीक है indian army इसको चेंज करेगी तो क्या अभी का एवरेज कितना है? देखो अगर हम अभी के एवरेज की बात करें ना तो सभी डिवीजन्स में आपको लगभग सत्ताईस हजार सोल्जर जो है देखने को मिलेंगे। उसमें से अठारह हजार जो है डायरेक्ट कॉम्बैट करते हैं, मतलब अठारह हजार सोल्जर जो है फ्रंट टू फ्रंट यहाँ पे लड़ते हैं और बाकी के जो नौ हजार सोल्जर्स हैं वो जो है उन वॉरियर्स की यहाँ पे हेल्प करते हैं। मतलब tooth to tail ratio जो है भारत का वो पाकिस्तान और चाइना के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। और देखिए इसका दूसरा रीज़न यहाँ पे ये भी है कि indian army पे बहुत ज़्यादा बर्डन पड़ता है, मतलब भारत सरकार पे बहुत ज़्यादा बर्डन पड़ता है, क्योंकि इतने लोगों की पेंशन यहाँ पे देनी होती है, सैलरी यहाँ पे देना होती है, उसके बाद वेपन्स भी यहाँ पे प्रोक्योर करने होते हैं, रिसर्च और डेवलपमेंट पे भी यहाँ पे खर्च करना होता है। तो मेनली बहुत सारी चीज़ होती हैं। तो indian army बहुत ही जल्द जो है इन सब चीज़ों में एक बड़ा बदलाव जो है करने जा रही है। और देखिए अगर हम बात करें चाइना और पाकिस्तान की, तो चाइना और पाकिस्तान जो है कितना यहाँ पे जो है टूथ और टेल का रेशियो देखते हैं। तो मेनली अगर आप पाकिस्तान का देखोगे तो लगभग जो है आपको तेईस सौ देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें चाइना की तो चाइना में आपको बारह सौ जवान जो है देखने को मिलेंगे। तो अगर हम पाकिस्तान और चाइना से कंपैरिजन करते हैं तो इंडिया का जो tooth to tail ratio है वो बहुत ज़्यादा है। देखिए हमारे हैं नौ हज़ार और उनके हैं कितने तेईस सौ। तो मेनली हमारे जो हैं काफ़ी ज़्यादा जवान हैं और इनका जवान और इन जवान और भारत सरकार पे इन जवानों का जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे खर्च पड़ता है। और आज समय भारत सरकार कंटिन्यूसली यहाँ पे ये कोशिश कर रही है कि हम मॉडर्न जो वेपन्स हैं उनको ज़्यादा यहाँ पे प्रोक्योर करें। इसके लिए अग्निपथ स्कीम भी जो है यहाँ पे लेके आई गई, जिसका जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे विरोध हुआ। लेकिन देखिए हमारी सरकार के पास उतना पैसा है नहीं, अगर हम पूरा पैसा जो है यहाँ पे सैलरी और पेंशन में दे देंगे तो मॉडर्न वेपन्स जो है बिल्कुल भी हम यहाँ पे प्रोक्योर नहीं कर सकते। और मॉडर्न वेपन के साथ साथ जो रिसर्च और डेवलपमेंट है वो भी बिल्कुल यहाँ पे नहीं हो पाएगा। तो एट लास्ट वापस आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे। मैंने आपसे पूछा था कि indian army को जो है कितने कमांड्स में यहाँ पे डिवाइड करके रखा हुआ है, तो सात कमांड पे जो है डिवाइड करके रखा हुआ है। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर tooth to tail ratio के बारे में, चाइना और पाकिस्तान से जो हमने कंपेरिजन किया उसके बारे में। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।